पिछले काफी समय से भारत पाकिस्तान से आई एक नई तरह की मुसीबत का सामना कर रहा है। पाकिस्तान से आए चार इंच के छोटे से जीवों से पूरे भारत में खौफ है। हम बात कर रहे हैं टिड्डी दल की। टिड्डियों के इन दलों ने पहले राजस्थान में हमला बोला और अब वो मध्य प्रदेश में घुस चुके हैं। पन्ना, आगर, नीमच जैसे मध्य प्रदेश के इलाकों में अब जगह जगह झुंड के रूप में लाखों टिड्डियों के दल हमला बोल रहे हैं। महाराष्ट्र के नागपुर में भी इनकी दस्तक हो चुकी है। टिड्डी दल लाखों करोड़ों की संख्या में आते हैं और एक ही रात में सब फसल को चट कर जाते हैं। एक वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र को कवर करने वाला टिड्डियों का झुंड एक दिन में पैंतीस हजार लोगों का भोजन खा सकता है। हालांकि टिड्डियों का पनपना पूरी तरह से प्रकृति से जुड़ी घटना है। रोचक पहलू ये है कि इनकी संख्या और प्रकोप का क्षेत्र मौसम और पर्यावरणीय परिस्थितियों पर निर्भर करता है। ये जानकर आप चौंक जाएंगे कि रेगिस्तानी टिड्डी एक ऐसी प्रजाति है जो निर्जन स्थानों में एकांत जीवन जीती है। ऐसे में इन्हें झुंड के रूप में तो होना ही नहीं चाहिए, लेकिन ये विशाल झुंड के रूप में हमला कर रही है। इसकी वजह उनमें जब तक एक खास तरह का बदलाव होना है। जैकिल और हाइड ट्रांसफॉर्मेशन के जरिए ऐसा तब होता है जब उनके लिए हरे भरे इलाकों का क्षेत्रफल कम हो जाता है। तब ये टिड्डियां अपना एकाकी जीवन छोड़कर झुंड का रूप बना लेती है। इस चरण में टिड्डियां अपना रंग बदलकर समूह बना लेती है। अफ्रीका से लेकर भारत तक टिड्डियों का कहर है। टिड्डी दलों के सबसे ज़्यादा हमले अफ्रीकी देशों में होते हैं। केन्या, युगांडा, दक्षिणी सूडान, इथियोपिया, सोमालिया, सूडान में इनका बहुत ज़्यादा कहर है। यमन में भी ये टिड्डियां बड़ी मुसीबत बन चुकी है। माना जाता है कि पाकिस्तान में अफ्रीका से ही टिड्डियों के दल पहुंचे और भारत में भी घुस गए। समय से कीटनाशकों का छिड़काव न होने से टिड्डियों की समस्या बढ़ जाती है और कड़ी मेहनत से उपजाई गई किसानों की फसल नष्ट हो जाती है। इसलिए किसानों को जैसे ही टिड्डी दल दिखाई दे तो सामूहिक रूप से ड्रम, कनस्तर या थाली बजाना चाहिए, क्योंकि तेज आवाज़ सुनकर टिड्डी दल वापस लौट जाता है। इसके अलावा क्लोरोपायरीफॉस और साइपरमेथ्रिन पानी में मिलाकर फसलों पर छिड़काव करने अथवा फेल्वेनरेट तीन से पाँच किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से छिड़कने पर इसकी गंध से भी टिड्डी भाग जाते हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.